तो प्यारे बच्चों आगे हम देखेंगे ट्रिगोनोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन या फिर त्रिकोणमितीय प्रतिस्थापन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण एग्जाम्पल्स, है ना, एक्सरसाइज के बाद अपन करेंगे। तो बच्चों <clears throat> question है sine inverse two x upon one plus x square का x के सापेक्ष अवकलन कीजिए, है ना। Find the differential coefficient of sine inverse two x by one plus x square with respect to x। ठीक है बच्चों, तो अपन हल करके पहला काम क्या बोलते हैं बच्चों, सॉल्यूशन लिखते हैं और पहला काम बोलते हैं अगर दिया है y equal to, ठीक है, नहीं बोलते हैं अपन माना y is equal to, है ना बच्चों, let y is equal to क्या है बच्चों, ये है sine inverse two x upon one plus x square, प्यारे प्यारे बच्चों। ठीक है, अब सबसे पहला क्लू, ये ट्रिगोनोमेट्री इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री है तो अपन को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, मतलब ये ट्रिगोनोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। ठीक है बच्चों, अब क्लू ये है कि अन, बाहर है बच्चों साइन इनवर्स एक्स, तो अंदर मुझे कुछ भी करके x equal to कुछ पुट करके साइन बनाना पड़ेगा, साइन के फॉर्मेट में बनाना पड़ेगा। तो बच्चों यहीं से क्लू मिलता है और यहीं से कहानी खत्म हो जाती है। बाहर साइन इनवर्स है, मतलब अंदर जो है वो साइन के फार्मूले के जैसा है, साइन के किसी ना किसी फार्मूले के जैसा है, और ये टू मिल गया तो साइन टू थीटा का कोई ना कोई फार्मूला है। ठीक है बच्चों, तो अपन साइन टू थीटा के सारे फार्मूले देख लें। तो साइन टू थीटा का एक फार्मूला होता है टू साइन थीटा और कॉस थीटा। इसके जैसा तो ये बिल्कुल नहीं है, ये अंश बटे हर के रूप में है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के रूप में है। तो मतलब अपन ने देखा था साइन टू थीटा का एक फार्मूला टेन के रूप में है ना, तो वो क्या था बच्चों, वो था two tan theta upon one plus tan square theta, प्यारे प्यारे बच्चों। ठीक है, तो अब ये जो है ये जो है इस फॉर्मेट के जैसा दिखाई दे रहा है। अगर मैं x equal to प्यारे बच्चों क्या पुट कर दूं, tan theta put कर दूं, तो टू के स्थान पे टू हो जाएगा, x के स्थान पे tan theta हो जाएगा, अपॉन वन के स्थान पे वन प्लस तो plus x equal to tan theta, तो x square प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, tan square theta हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है? तो मतलब ये जो फॉर्मेट है, ये जो फॉर्मेट है वो बिल्कुल साइन टू थीटा के इसी फार्मूले के जैसा है, बस अगर हम यहाँ पे x के स्थान पे tan theta put कर दें तो। आई बात समझ में बच्चों? तो बस फिर देख लो, अपन को मिल गया क्लू। अपन लिखते हैं x equal to tan theta रखने पर, putting x equal to tan theta, अपन बोलेंगे बच्चों x is equal to tan theta है ना, रखने पर। अब बच्चों एक बात ध्यान देना, आपका जो <clears throat> differentiation है वो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करना है। आप x के स्थान पे tan theta put कर रहे हो तो सिंप्लीफिकेशन तो थीटा में होगा, लेकिन लास्ट में जब अवकलन करना होता है वो x में चाहिए है, तो इस थीटा को भी x के रूप में लिखना पड़ेगा। तो चाहे तो यहीं निकाल लो, उसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट बोल दिया करो, चाहे तो लास्ट में निकाला करो। मैं तो हमेशा यहीं पे निकाल लेता हूँ। तो अगर x equal to tan theta है तो tan theta बराबर x हो जाएगा, और बच्चों अगर थीटा की बात करें अपन, tan उधर जाएगा तो इनवर्स हो जाएगा, tan inverse x equation number first हो गया बच्चों। अब अपन यहाँ वैल्यू पुट करेंगे तो y is equal to यहाँ पे है बच्चों साइन इनवर्स, बच्चों टू के स्थान पे टू करो, x बराबर हमने किया है tan theta, तो x के स्थान पे tan theta आ जाएगा, अपॉन तो अपॉन है बच्चों, वन तो वन है बच्चों, प्लस तो प्लस है, x square, x बराबर tan theta है तो x square बराबर क्या होगा, tan square theta हो जाएगा प्यारे प्यारे बच्चों। अब अपन एक चीज़ जानते हैं, बोलेंगे सिंस we know that जो हमारा साइन टू थीटा का फार्मूला होता है वो एग्जैक्ट यही होता है, वो होता है two tan theta upon one plus tan square theta, है ना बच्चों। टू टेन थीटा अपॉन में one plus tan square theta. प्यारे प्यारे बच्चों यहाँ तक कोई दिक्कत है प्यारे बच्चों को? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे y is equal to sine inverse है ना। अब यहाँ देखें क्या है बच्चों, sine two theta is equal to two tan theta upon one plus tan square theta होता है। मतलब हम साइन टू थीटा के स्थान पे two tan theta upon one plus tan square theta कर सकते हैं। इसका मतलब कभी कभार अपन two tan theta upon one plus tan square theta के स्थान पे साइन टू थीटा भी कर सकते हैं। बच्चों यहाँ पे अपन ये किसके बराबर है, ये बराबर है बच्चों साइन टू थीटा के। बच्चों खेल खत्म हुआ कि नहीं हुआ? बाहर साइन इनवर्स है तो अंदर हमें साइन मिल गया। अब हम एक फार्मूला जानते हैं बच्चों, हम बोलेंगे सिंस we know that कि जो हमारा साइन इनवर्स है और जो साइन एक्स होता है वो क्या होता है बच्चों, केवल एक्स होता है। साइन इनवर्स से साइन खत्म हो जाता है। ऐसे ही साइन इनवर्स से साइन खत्म हुआ, क्या बचा बच्चों, टू थीटा बचा। तो y is equal to हमारे पास आ गया टू थीटा, है ना। अब y is equal to बच्चों टू थीटा के स्थान पे क्या पुट कर सकते हैं बच्चों, थीटा के स्थान पे अपन पुट करेंगे tan inverse x, समीकरण नंबर एक से tan inverse x. तो या तो अपन यहाँ पे लिख दिया करें कहाँ से, समीकरण नंबर एक से, है ना। और अगर आप समीकरण नंबर एक यहाँ पे नहीं बनाना चाहते हो तो पूरी चीज़ ये वहाँ पे लिखनी पड़ेगी, है ना बच्चों। तो अब क्या करें अपन, तो अब सिंप्लीफिकेशन हो गया, तो अब अपन लिखेंगे दोनों पक्षों का, है ना बच्चों, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर differentiating both side with respect to x, तो बच्चों y का differentiation d y upon d x is equal to, बच्चों टू है बाहर जाएगा कांस्टेंट है, तो d upon D x हो जाएगा tan inverse x। प्यारे प्यारे बच्चों अब अपन यहाँ पे बोलेंगे कि since we know that d upon d x जो tan inverse x होता है वो होता है one upon one plus x square. कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? तो यहाँ से d y upon d x equal to हो जाएगा प्यारे बच्चों, टू है तो two into d upon d x tan inverse x क्या है बच्चों, वो है one upon one plus x square. तो बढ़िया अपन सिंप्लीफाइड रूप में लिख दें अब, तो d y upon d x आ गया बच्चों, दो का गुणा एक से दो हो गया और वन प्लस एक्स स्क्वायर हो गया। ये हमारा आंसर है प्यारे प्यारे बच्चों। तो देख लो अपन ने यहाँ तक किया है सिंप्लीफिकेशन और मात्र यहाँ पे किया है डिफरेंशिएशन। तो ये पावर है ट्रिगोनोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन की, या यूं कहें कि पावर है ट्रिगोनोमेट्री की, कि डिफरेंशिएशन को इतना छोटा कर दिया इन्होंने। ठीक है, अब देखो बच्चों, अब एग्जाम्पल नंबर वन हो गया, एग्जाम्पल नंबर टू हो गया, एग्जाम्पल नंबर थ्री हो गया, एग्जाम्पल नंबर फोर हो गया बच्चों, एग्जाम्पल नंबर टू नहीं, example number three, example number four है ना, इन सब को मैं यहीं पे कर दे रहा हूं, इतने में हो जाएगा, कुछ मुझे करना नहीं पड़ेगा। ठीक है, अब देखो example number two, sorry example number अपन थ्री करेंगे। अब एग्जाम्पल नंबर थ्री क्या है प्यारे बच्चों, एग्जाम्पल नंबर थ्री है कॉस इनवर्स, है ना, cos inverse. Example number three है बच्चों cos inverse one minus x square upon one plus x square का x के सापेक्ष अवकलन कीजिए, है ना बच्चों, कॉस इनवर्स का। तो अपन क्या बोलेंगे, पहला काम y is equal to क्या कर देंगे, यहाँ पे क्या है अपना पूरा क्वेश्चन लिखेंगे ना, y is equal to क्या है बच्चों, कॉस इनवर्स, है ना। या तो मैं एक काम करता हूँ कि यहाँ तक तो हर क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा, उधर सेम रहेगा, देखना आप कैसे, ठीक है ना बच्चों। अपन हल करके क्या बोलेंगे, <clears throat> इतना रहने देते हैं, इतना अपन काम में ला लेंगे, देखना मजा आएगा आपको भी। हम बोलेंगे हल करके बोलेंगे बच्चों, माना पहला काम अपना है लेट, जो भी है उसे y मानो, y is equal to cos inverse one minus x square upon one plus x square. ठीक है बच्चों, अब अपन क्या बोलेंगे, ध्यान से क्या आएगा, क्लू क्या है, बाहर है कॉस इनवर्स तो अंदर क्या लाना है, कॉस लाना है। क्लू मिल गया, बाहर अगर कॉस इनवर्स है तो अंदर जो भी है वो कॉस थीटा के किसी ना किसी फार्मूले के जैसा है। तो प्यारे प्यारे बच्चों स्क्वायर वगैरह है तो टू थीटा होगा। तो अपन देखते हैं कि कॉस टू थीटा कितने फार्मूले हैं। कॉस टू थीटा बराबर एक basic formula cos square theta minus sine square theta. फिर बच्चों कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस ही कॉस में, तो कॉस का फार्मूला कॉस में चाहिए तो शुरुआत कॉस से होगी, तो हो जाएगा बच्चों two cos square theta minus one. फिर प्यारे बच्चों कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में चाहिए तो साइन बाद में आना चाहिए, तो one minus two sine square theta. इन दोनों को अरेंज करने पर एक फार्मूला बनता है, इसको अरेंज करने पर बनता है बच्चों one plus cos two theta, plus है तो कॉस ही रहेगा, तो टू कॉस स्क्वायर थीटा। इसको अरेंज करने से बनता है बच्चों one minus cos two theta, minus है, प्लस था तो कॉस ही था, माइनस था तो साइन में बदल जाएगा, तो टू साइन स्क्वायर थीटा। लेकिन ये कोई फार्मूला बच्चों इस फॉर्मेट के जैसा नहीं है, ये तो अंश बटे हर है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर है, यहाँ तो सीधा सीधा है, अपॉन वाला कोई फंडा ही नहीं है। तो बच्चों अपन को एक फार्मूला ध्यान आता है कि अपन ने पढ़ा था कॉस टू थीटा का फार्मूला tan के रूप में जो होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. प्यारे प्यारे बच्चों यहाँ तक कोई दिक्कत है? अब अगर देखो तो सेम पैटर्न मैच हो रहा है, वन तो वन, माइनस तो माइनस, एक्स के स्थान पे tan है। अगर अपन x is equal to बच्चों tan theta put कर दें, मिल गया ना क्या पुट करना है। अगर अपन x equal to tan theta put कर दें तो मजा आ जाएगा, सेम हो जाएगा, वन तो वन, माइनस तो माइनस, x tan theta तो x square tan square theta, one तो वन, प्लस तो प्लस, x tan theta तो x square tan square theta. ये आ गया बच्चों कॉस टू थीटा के जैसा, बाहर कॉस बैठा हुआ है। ठीक है, अपन को मिल गया। पुट क्या करना है, पुट तो tan ही करना है, सबसे अधिक tan put होगा फिर कॉस पुट होगा इस पूरे एक्सरसाइज में बच्चों, है ना। तो अपन यहाँ बोलेंगे <clears throat> कि x is equal to क्या रखने पर बच्चों, tan theta है ना रखने पर, ये सब तो सेम ही था यहाँ पे, x equal to tan theta, putting x equal to tan theta, तो मैंने बोला है कि अपन यहीं पे थीटा निकाल लिया करें तो tan theta बराबर x होगा, तो बच्चों थीटा is equal to क्या हो जाएगा, tan inverse x, equation number first. प्यारे प्यारे बच्चों अब अपन यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो बच्चों y is equal to y is equal to क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स तो कॉस इनवर्स, वन तो वन, माइनस तो minus, x equal to tan theta put करना है तो एक्स स्क्वायर होगा tan square theta upon में one plus x equal to tan theta, तो एक्स स्क्वायर होगा tan square theta. अब बच्चों यहाँ पे हम बोलेंगे कि since we know that cos two theta is equal to क्या होता है, है ना, is equal to होता है बच्चों, since we know that cos two theta is equal to होता है बच्चों one minus tan square theta upon one plus tan square theta. प्यारे प्यारे बच्चों, इसका मतलब हम one minus tan square theta upon one plus tan square theta के स्थान पे cos two theta भी पुट कर सकते हैं। तो बच्चों आ जाएगा y is equal to, यहाँ पे है cos inverse, इसके स्थान पे one minus tan square theta one plus tan square theta cos two theta के बराबर है, cos two theta के बराबर है। बच्चों वही फार्मूला है ना, अब यहाँ से वही चालू कर दो वापस से। आप आप बोलोगे कि सिंस we know that कि cos inverse और cos x equal to cos inverse से cos खत्म होता है, केवल और केवल x बचता है प्यारे बच्चों। तो ऐसे ही cos inverse से cos खत्म होगा, केवल क्या बचेगा, टू थीटा, तो y is equal to आ जाएगा टू थीटा। अब थीटा क्या है बच्चों, थीटा बराबर tan x है, tan inverse x है, तो थीटा के स्थान पे कर देंगे tan inverse x। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? अब पूरा का पूरा आंसर सेम ही आना है, क्यों? क्योंकि x equal to tan theta put करना था, थीटा मतलब tan inverse x, तो पिछले क्वेश्चन में भी tan inverse x का डिफरेंशिएशन होगा, यहाँ भी होगा। करना हो तो बोलो मिटा के मैं कर दूं, बात तो वही है ना, ठीक है। तो अब क्या होगा, y is equal to two theta के स्थान पे tan inverse x। अब दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर तो d y upon d x equal to two है ना, क्यों टू बाहर आ गया, tan inverse x का डिफरेंशिएशन कर दिया अपन ने, तो d y upon d x equal to two, tan inverse x का अवकलन क्या होता है, one upon one plus x square होता है, ये आ गया आंसर। तो एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट और थर्ड में सेम आंसर आ रहा है बिल्कुल। अब ऐसे ही बच्चों, अच्छा ये एग्जाम्पल नंबर बच्चों फोर्थ था, क्या था ये एग्जाम्पल नंबर फोर्थ था, ठीक है ना। अब अपन करेंगे एग्जाम्पल नंबर थर्ड। क्या करेंगे बच्चों, एग्जाम्पल नंबर थर्ड करेंगे। बच्चों को समझ में आया कि नहीं आया? ये वाला सेम रहेगा नहीं रहेगा? नहीं रहे तो बोलो मिटा के मैं फिर सॉल्व करता हूँ, ठीक है ना, बताओ जैसा भी करना हो, ठीक है बच्चे लोग। तो आगे बढ़ते हैं अपन, एग्जाम्पल नंबर अब थर्ड कर लेते हैं। क्या कर लें बच्चों, एग्जाम्पल नंबर थर्ड भी कर लेते हैं, सेम है, मुझे केवल यहाँ तक तो सॉल्व करना है, बाकी तो वही रहेगा, ठीक है बच्चों। तो एग्जाम्पल नंबर थर्ड है y is equal to पहले ही दिया है इस बार tan inverse tan inverse two x upon है ना tan inverse tan inverse two x upon one minus x square. तो इस बार अपन माना नहीं बोलेंगे, हल करके बोलेंगे दिया है, है ना बच्चों, गिवन है ना इस बार। तो y is equal to क्या गिवन है बच्चों, गिवन है अपने को tan inverse tan inverse two x upon one minus x square. ठीक है बच्चों, ये अपने को गिवन है। अपन इसको मिटा दें, अब देख लें कि क्या पुट करना पड़ेगा, क्या क्लू लेना पड़ेगा, है ना बच्चों। अब अपन अगर ध्यान से देखें तो अपन को क्लू तो ये मिल गया कि सिंस बाहर क्या है, बाहर tan inverse है बच्चों, तो अंदर tan लाना पड़ेगा। इसका मतलब अंदर जो है वो tan के किसी फार्मूले के जैसा है। क्लू मिल गया टू, तो tan to theta के किसी फार्मूले के जैसा है। और बच्चों संयोग से tan to theta का एक ही फार्मूला होता है, वो होता है two tan theta upon one minus tan square theta. और ये पैटर्न एग्जैक्टली मैच हो रहा है। अगर अपन x के स्थान पे tan theta put कर दे बच्चों, तो टू एक्स मतलब two tan theta one minus x square मतलब one minus tan square theta. X equal to अगर अपन tan theta put कर दें बच्चों तो क्या आ जाएगा, टू तो टू, एक्स तो tan theta upon one तो वन, माइनस तो माइनस, एक्स स्क्वायर बच्चों तो tan square theta. Same हुआ कि नहीं हुआ? <clears throat> तो इस तरीके से बच्चों में पहचानना है। अगर <clears throat> मैं सरल तरीके से नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, आपको समझ में ना आ रहा हो तो मुझे बताना बच्चों, है ना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। पाँच नंबर लड्डू की तरह मिल जाएंगे, differentiation से ना मिले तो सेम यही रूल इंटीग्रेशन की एक एक्सरसाइज में फॉलो होगा, वहाँ से तो मिल ही जाएगा बच्चों, ठीक है ना। तो अभी देखें अपन क्या करेंगे, अपन बोलेंगे कि x is equal to, अपन को पता लग गया क्या पुट करना चाहिए, tan theta put करना चाहिए। तो रखने पर जब x equal to tan theta तो अपन tan theta equal to x बोल सकते हैं, और थीटा is equal to अपन बच्चों tan inverse x बोल सकते हैं। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया, ठीक है बच्चों। अब अपन क्या करेंगे, यहाँ वैल्यू पुट करेंगे तो y is equal to tan inverse बच्चों टू है तो टू, x बराबर tan theta तो हो गया tan theta, upon तो अपॉन, वन तो वन, माइनस तो माइनस, x बराबर tan theta तो x square हो जाएगा बच्चों tan square theta. ठीक है प्यारे बच्चों, तो अभी अपन क्या बोलेंगे, अभी अपन बोलेंगे सिंस we know that जो हमारा tan to theta है वो होता है two tan square theta upon one minus sorry two tan theta upon one minus tan square theta. मतलब two tan theta upon one minus tan square theta के स्थान पे हम tan to theta put कर सकते हैं। तो y is equal to बच्चों tan inverse two tan theta upon one minus tan square theta के स्थान पे अपन tan to theta put कर सकते हैं। अब रूल वही, हमें पता है सिंस we know that कि tan inverse और tan theta is equal to theta बस बचेगा, tan से tan निपट जाता है। तो ऐसे बच्चों tan inverse से tan क्या होगा, निपट जाएगा, यहाँ क्या बचेगा, टू थीटा बचेगा, है ना। तो बस टू थीटा बराबर क्या है, अभी भी tan inverse x है, बाकी तो पूरा वही फॉलो होगा, आ जाएगा बच्चों हमारा आंसर। तो आपको ऐसे नहीं करना है, आपको पूरा का पूरा सॉल्व करना है, आपको अभी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है प्यारे बच्चों। ये सारी प्रैक्टिस आप डन किए रहिए, है ना, सारी प्रैक्टिस आप डन किए रहिए, जैसा भी होगा आगे अपन देखेंगे, आगे अपन करेंगे, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात यार, मेरे पास जो बुक है, ठीक है, बुक तो अपन बदल देंगे, आगे बढ़ते हैं फिर।